नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, भारत का लगभग 600 मिलियन डॉलर का डिविडेंड था जो कि Venezuela के पास काफी लंबे अरसे से अटका हुआ था और भारत उसको वहां से निकाल नहीं पा रहा था, चूंकि Venezuela के ऊपर आज से कुछ साल पहले अमेरिका के द्वारा सैंक्शंस को लगा दिया गया था। लेकिन रिसेंटली पिछले साल की ही बात है, अमेरिका के द्वारा उन सैंक्शंस को हटाया गया है एंड इमीडिएटली भारत ने बोला है कि Venezuela को कि हमें हमारे 600 मिलियन डॉलर जो हैं वो आपको अब लौटाने पड़ेंगे। लेकिन बदले में Venezuela ने ये कहा है कि हमारे पास पैसे तो आपको देने के लिए नहीं है, लेकिन हम लोग आपको उसके बजाय सस्ता तेल ऑफर कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे, खबर जो है कल ही सामने आई है, Venezuela agrees to supply oil to India in lieu of pending dividend. ये वाला जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, भारत के जो पेट्रोलियम सेक्रेटरी हैं उनके द्वारा ही इस चीज़ को ऑफिशियली यहाँ पे बाहर पेश किया गया है। यहाँ पर भी देख पाएंगे, India's ONGC says oil is an option to recoup $600 million from the Venezuela dividend. यहां पर आपको बता दें कि असल में जो हमारा डिविडेंड था वो हमारी जो सरकारी कंपनी है ONGC विदेश लिमिटेड, OVL जिसको हम बोलते हैं, उसी के लिए वो डिविडेंड आने वाला था। लेकिन अब जो है वो डिविडेंड के बदले में OVL के प्रवक्ता ने यहाँ पे बताया है कि यूएस सैंक्शंस हटने के बाद OVL is in continuous dialogue with the Venezuelan state company. ये जो यहाँ पे नाम लिखा हुआ है PDVSA, ये Venezuela की वहाँ की लोकल कंपनी है जो कि उनकी, अ, स्टेट ओन्ड कंपनी है ऑयल एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन के लिए, कि वो लोग जो हैं हमें इसके बदले में एलोकेशन ऑफ क्रूड कार्गोस कर सकते हैं in lieu of the accrued dividend. मतलब कि डिविडेंड की बजाय वो हमें अब सस्ता तेल देने के लिए मान चुके हैं। बात करेंगे इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में कि एग्जैक्टली यहाँ पर क्या था, भारत का निवेश यहाँ पर, अ, कहाँ कहाँ पे था जिसकी वजह से इतना सारा डिविडेंड हमारा वहाँ पेंडिंग था, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि क्या ये भारत के लिए एक अच्छी डील है या फिर नहीं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले साथियों बताना चाहूँगा कि Unacademy के जो ऑफलाइन सेंटर्स हैं वो अब नई दिल्ली में आ चुके हैं, करोलबाग में एवं मुखर्जी नगर में। करोलबाग के जो सेंटर्स हैं वहाँ पर आपको अंग्रेजी माध्यम में कोर्सेज अवेलेबल करवाए जाते हैं। मुखर्जी नगर में जो सेंटर है दोस्तों वहाँ पर आपको हिंदी माध्यम में कोर्सेज अवेलेबल करवाए जाते हैं। सो भले आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं या 26 की तैयारी कर रहे हैं, दोनों ही केसेस में आप यहां पर सेंटर को विजिट कर सकते हैं, अपने आप को इन कोर्सेज में एनरोल करवा सकते हैं। ध्यान रखिए कि करोलबाग में बैचेस 27 जनवरी से और मुखर्जी नगर में जो बैचेस हैं वो 30 जनवरी से शुरू होने वाले हैं। ऑल्सो प्रयागराज में भी हमारा सेंटर आ चुका है, वहां पर जाकर के भी आप लोग विजिट कर सकते हैं और वहां पर UPSC prelims crash course 2024 भी अवेलेबल करवाया जा रहा है और UP का जो फाउंडेशन प्रोग्राम है ये भी एक सेपरेटली कोर्स अवेलेबल करवाया जा रहा है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये सभी कोर्सेज के जो प्राइजेज हैं वो मार्केट रेट से आपको काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। सो यदि आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इन सेंटर्स को विजिट कीजिए। अदरवाइज सबसे सिंपल तरीका है कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक काउंसलिंग फॉर्म दिया हुआ है जिसको कि आपको फिल आउट करना है और उसके माध्यम से आप अपनी क्वेरी हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारी टीम खुद से ही आपकी क्वेरी को सॉल्व कर देगी, खुद से ही आपको रीच आउट करेगी। ऑल राइट, सबसे पहले Venezuela की लोकेशन को जान लेते हैं। तो साउथ अमेरिका का जो कॉन्टिनेंट है उसके उत्तरी भाग में आपको Venezuela का ये वाला कंट्री देखने को मिलता है जिसका capital by the way Caracas है। नाउ ये एक बहुत ही बड़ी बात है कि Venezuela एक ऐसा देश है कि साइज में तो बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन it has been one of the world's leading exporters of oil. और एक्सपोर्टर्स छोड़िए, अगर हम लोग भंडारों की बात करते हैं, रिजर्व्स की बात करते हैं, तो Venezuela के पास दुनिया के सबसे ज़्यादा बड़े भंडार हमें देखने को मिलते हैं। Even Saudi Arabia, Iran, Russia जैसे देशों से भी हमें बहुत ज़्यादा Venezuela में भंडार देखने को मिल जाते हैं। और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि एक समय ऐसा था जब इंडिया के लिए fifth largest supplier of oil जो था वो Venezuela ही था। सन 2019 की ही बात है जब Venezuela ऑलमोस्ट इंडिया को 16 million tons of crude oil जो था वो इंडिया को प्रोवाइड किया करता था। खैर, सो Venezuela क्योंकि वहां पर बहुत सारे भंडार थे और क्योंकि बहुत अच्छा वहां पे प्रोडक्शन भी चल रहा था, तो भारत की जो कंपनी है OVL, जो कि हमारी ONGC की जो ओवरसीज आर्म है OVL, जिसको ONGC विदेश लिमिटेड कहा जाता है, इसके द्वारा Venezuela में 40% का स्टेक अक्वायर किया गया था। एक ऑयल फील्ड थी जिसका नाम था सैन क्रिस्टोबाल। ये वाला जो स्टेप लिया गया था इंडिया के द्वारा ये सन 2008 में लिया गया था और बचा हुआ जो 60% स्टेक था वो जैसा कि मैंने आपको बताया Venezuela की जो state owned oil and natural gas company है PDVSA, उसके पास बचा हुआ 60% स्टेक देखने को मिल जाता था। नाउ बहुत सारा पैसा हमारा वहां से आना बाकी था, लेकिन क्या हुआ सन 2017 में Venezuela के ऊपर क्योंकि वहां पर कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिली थी कि वहाँ पर जो Venezuela के प्रेसिडेंट थे निकोलस मादुरो, उनके द्वारा एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करने की कोशिश करी गई थी। उस समय जो यूएस के प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उनके द्वारा Venezuela के ऊपर बहुत ही कड़े सैंक्शंस को लगा दिया गया था। बल्कि ये जो सैंक्शंस थे पहले 2017 में लगाए गए थे और उसके बाद इन सैंक्शंस को 2020 में और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया गया था। सैंक्शंस के चलते हमारा जो पैसा था वो वहाँ से आना बंद हो गया। इवन जो ऑयल था वो भी वहाँ से आना बंद हो गया, because India ने बोला था कि हम लोग जो हैं जब तक अमेरिका के सैंक्शंस नहीं हटेंगे तब तक हम लोग यहाँ से ऑयल को परचेज नहीं करेंगे। लेकिन पिछले साल अक्टूबर 2023 में क्या होता है कि अमेरिका के द्वारा फाइनली बहुत बड़ा स्टेप लिया जाता है कि Venezuela के ऊपर जो सैंक्शंस हैं उनको हटा दिया जाता है। बल्कि आप यहाँ पे देखिए, जैसे ही ये खबर सामने आई, इमीडिएटली कुछ ही दिनों के बाद ये चीज़ सामने आई कि अब ओएनजीसी शायद अपने जो 500 मिलियन डॉलर का डिविडेंड है, उस टाइम पे एग्जैक्ट कॉस्ट नहीं मालूम थी, तो जो भी ये डिविडेंड है 500 या 600 मिलियन डॉलर का डिविडेंड है, इसको अब जल्दी से ही रिकवर करने का प्रयास करेगी। और अब आप देख ही सकते हैं कि इंडिया अब अग्रेसिवली बातचीत कर रहा था, ओएनजीसी के द्वारा अग्रेसिवली बातचीत करी जा रही थी कि एग्जैक्टली कैसे प्रोसीड किया जाएगा, और बदले में Venezuela ने क्या कहा है कि हम लोग आपको पैसा तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन हम लोग आपको ऑयल दे सकते हैं। और यही स्टेटमेंट हमारे पेट्रोलियम सेक्रेटरी के द्वारा कंफर्म कर दी गई है। They have agreed to give us some oil in lieu of the pending OVL dues, we are just waiting for the lifting dates. मतलब कब हम उस ऑयल को उठाने वाले हैं, बस वो डेट्स आने वाली हैं, लेकिन मोटा मोटा ये है कि हम लोग उसके बदले वहाँ से ऑयल परचेज करने के लिए राजी हो चुके हैं। नाउ क्या ये इंडिया के लिए सही डील है? देखिए दो तीन बातें हैं जो कि बताती हैं कि ये सही डील है। नंबर वन, अगर आप देखेंगे तो कल ही की बात है, 4 जनवरी की ही बात है कि हमारे जो ऑयल मिनिस्टर हैं हरदीप सिंह पुरी जी, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इंडिया जो है it is willing to resume oil import with any nation which is not under sanctions. मतलब अगर सैंक्शंस नहीं है तो हम लोग ऑयल को लेने में हमें कोई दिक्कत नहीं है। सेकेंडली उन्होंने कहा कि देखिए हम एक ऐसा देश है जहां पर 5 मिलियन बैरल्स पर डे की लागत होती है और ये डेली बेसिस पे बढ़ भी रही है। अगर Venezuela से ऑयल आता है मार्केट में तो हम लोग तो उसको welcome ही करेंगे, हमें इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। थर्डली उन्होंने ये भी मेंशन किया कि रशिया अगर हमें ऑयल नहीं देगा, क्योंकि आपको मालूम होगा कि रशिया से आने वाला जो ऑयल पे डिस्काउंट था वो काफ़ी कम हो चुका है, तो उन्होंने ये भी मेंशन किया कि रशिया अगर हमें ऑयल नहीं देगा तो जहां से भी हमें Discounted Oil मिलेगा हम लोग वहां से Discounted Oil लेने के लिए रेडी हैं। सो मोटा मोटा इंडिया के लिए डील जो है वो बहुत ही बढ़िया है। साथ में उन्होंने मेंशन किया कि देखिए हमारे पास तो जो Venezuela से आने वाला क्रूड ऑयल का जो क्वालिटी है उसकी प्रोसेसिंग करने के लिए हमारे पास पारादीप में एक रिफाइनरी भी है, तो कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है, हम लोग कैपेबल हैं उस ऑयल को इंपोर्ट करने के लिए, उसको रिफाइन करने के लिए, तो हम लोग यहाँ से रेडिली ऑयल को इंपोर्ट करेंगे ही करेंगे। ओवरऑल देखा जाए कि इंडिया की जिस तरीके की इकोनॉमी है, क्योंकि हम लोग एनर्जी के लिए मोस्टली बाहर देशों पर ही डिपेंडेंट है, बहुत मेजरली हम लोग इंपोर्ट करते हैं, 80 टू 85% ऑफ हमारी जो नीड्स हैं वो इंपोर्ट से ही पूरी होती हैं। सो उस हिसाब से हमारा जो ये डील हुआ है Venezuela के साथ बहुत ही बढ़िया है। ऑल्सो यहाँ पे ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि Venezuela जो है वो एक प्रूवन प्लेयर है, मतलब कि आज से ही नहीं, ऑलमोस्ट पिछले 100 सालों से Venezuela ऑयल इंडस्ट्री में एक जाना माना प्लेयर माना जाता था।
केवल ये सैंक्शंस लगने के बाद Venezuela का जो ऑयल का प्रोडक्शन था वो थोड़ा सा कम हुआ था, लेकिन उसके जो प्रूवन ऑयल रिजर्व्स हैं और उसकी जो प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी है जो कि सारी वर्ल्ड को ही पता है, तो उस हिसाब से Venezuela के साथ ये ऑयल डील करना भारत की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए एटलीस्ट बहुत ही बढ़िया साबित हो सकता है। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में, मैं डेफिनेटली जानना चाहूँगा आपकी राय कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स में दोस्तों free demo classes, one on one mentorship, free magazines, library, wifi access जैसी चीज़ें भी अवेलेबल करवाई जाती हैं। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं इन सेंटर्स को विजिट कीजिए और अपनी क्वेरीज वहाँ पर जाकर के पूछ सकते हैं। अदरवाइज जैसा मैंने आपको बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है एक सिंपल सा गूगल फॉर्म, उसको भर सकते हैं यूजिंग my code ani UPSC और आपकी जो क्वेरी है वो हम लोग हमारी टीम ही सॉल्व कर देगी। Thank you so much for listening, stay tuned.